ये जो सीट्स आती हैं, ये इलेक्ट्रिक फोल्डेबल सीट्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगी। ये देखिए, मैंने बटन दबाया और आपका ऑटोमेटिकली सीट फोल्ड हो गई। ये वाला पोर्शन जो है, यहाँ पे आपको कोई डे टाइम रनिंग लाइट नहीं मिलती है। ये खाली यहाँ पे डमी पोर्शन है, यानी लुक्स वाला पोर्शन है। यहाँ पे भी आपको एसी वेंट्स आप देखिए कितना स्लीक सा डिजाइन दे रखा है, पूरा यहाँ से कवर करते हुए पूरा वहाँ तक का आपको मिल रहा है। पता ही नहीं है कि भैया गाड़ी में एसी है भी या नहीं है। सेफ्टी में ना बहुत काम कर रखा है यार किया ने, मतलब मैं अगर मैं कहूँ ब्रेकिंग से रिलेटेड मैं कहूँ आपको A B S, E B D, brake assist, E S P आपको मिल जा रहा है, इलेक्ट्रॉनिकली स्टेबिलिटी प्रोग्राम जिसे कहते हैं वो भी आपको इसमें गा-, गाड़ी में देखने के लिए मिल रहा है। हिल होल्ड कंट्रोल है, हिल डिसेंट कंट्रोल है, इतने सारे फीचर्स। हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका अपने चैनल DCarsinfo पे। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त मिस्टर dsbisht। दोस्तों तो आज जिस गाड़ी के बारे में हम बात करने वाले हैं वो है किया की carens. ये गाड़ी मार्केट में अभी इतनी छाई हुई है कि इसकी वेटिंग बहुत है और जो वर्जन हमारे सामने खड़ा है खासकर तो इसकी बहुत ही ज़्यादा वेटिंग है क्योंकि डीजल में हमारे सामने खड़ा है। इसका ये सेकंड बेस वर्जन है, यानी प्रेस्टीज मॉडल है, जो आपका सेवन सीटिंग कैपेसिटी में आपको मिलता है। तो आज बात करेंगे हम इस गाड़ी में कि क्या-क्या फीचर्स आपको मिल जाते हैं। अगर मैं प्राइस रेंज की बात करूं तो इस प्राइस रेंज में इतने सारे फीचर्स ना आपको Innova, स्कॉर्पियो एन, आपको X V seven double O वो भी नहीं देती हैं। सेवन सीटर में ये सबसे बेस्ट गाड़ी मैं इसलिए कहूँगा कि प्राइस रेंज में आपके हमेशा फिट रहेगी। इसकी अगर मैं एक्स शोरूम की बात करूँ तो twelve eighty nine nine hundred का एक्स शोरूम आपको इस गाड़ी का मिलता है, जो ऑन रोड आते आते समथिंग अराउंड आपको साढ़े पंद्रह, सवा पंद्रह के आसपास आपको ऑन रोड पड़ जाती है। चलिए बात करते हैं इस गाड़ी के बारे में कि इस गाड़ी में क्या-क्या फीचर्स मिल रहे हैं आपको। फ्रंट में ही चलते हैं तो फ्रंट में आपको देखेंगे तो किया की बैजिंग आपको देखने के लिए मिल जाएगी। नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो इसका जो फ्रंट वाला ये वाला पोर्शन है ना, ये कहीं ना कहीं एक ईवी कार की आपको याद दिलाएगा। थोड़ा सा इसका जो ग्रिल वाला पोर्शन है, यहाँ पे ग्रिल नहीं मिलती, यहाँ पे मोस्टली ग्रिल आती है, तो ये आपको ईवी वाला पार्ट आपको याद दिलाता है कि ये कहीं ईवी गाड़ी तो नहीं है। उसी के नीचे अगर हम चलेंगे तो यहाँ पर तो आपको ग्रिल वाला पोर्शन आएगा। ग्रिल वाले पोर्शन में भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको ग्रिल के आउटर से भी सिल्वर पैटर्न का वर्क आपको देखने के लिए मिलेगा, जो थोड़ा सा गाड़ी के लुक्स को और इन्हेंस करता है, डुअल कॉन्ट्रास्ट यहाँ पे प्रोवाइड करता है। फ्रंट में ही आप देखेंगे इस वर्जन में आपको फ्रंट में ही चार पार्किंग सेंसर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। फिर हेडलैम्प असेंबली की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आप देखेंगे आपको हेलोजन हेडलैम्प्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पे आपको हेलोजन इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। ये वाला पोर्शन जो है यहाँ पे आपको कोई डे टाइम रनिंग लाइट नहीं मिलती है, ये खाली यहाँ पे डमी पोर्शन है, यानी लुक्स वाला पोर्शन है जो गाड़ी के लुक्स को इन्हेंस करता है। दूसरी चीज़, एक चीज़ अच्छी ये लगती है कि ये जो यार पोर्शन है ना, ये पूरा पियानो फिनिश में आपको मिलता है, थोड़ा सा ग्लॉसी शाइन आपको यहाँ पे प्रोवाइड करता है। हुड्स में अगर बात करेंगे, हुड्स में आपको वैसे कोई कर्विंग्स नहीं मिलेंगी। साइड्स अगर आप देखेंगे तो आप यहाँ से आपको एजिंग्स दिख जाएंगे, जो गाड़ी के लुक्स को थोड़ा सा और अच्छा बनाता है और एक ईवी कार वाला प्रेजेंटेशन यहाँ पे आपको प्रोवाइड करता है। साइड पोर्शन में अगर चलेंगे इसके तो इसका जो साइड का लुक आता है वो कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलेगा। अगर ओवरऑल गाड़ी के लेंथ की मैं बात करूँ तो 4540 की ओवरऑल लेंथ आती है और ग्राउंड क्लियरेंस की अगर मैं बात करूं तो 195 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस आपको इस गाड़ी में देखने के लिए मिलता है, जो अगेन काफ़ी अच्छा खासा ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है।
ओवरऑल हाइट की अगर मैं बात करूँ तो 1708 mm की ओवरऑल हाइट आती है गाड़ी की। और व्हील बेस की अगर मैं बात करूँ तो 2780 mm का व्हील बेस आपको गाड़ी में देखने के लिए मिलता है, जिससे कि आपको सीटिंग कैपेसिटी इसमें देखने के लिए अच्छी मिल जाएगी। फिर साइड पोर्शन में सबसे पहले हमारा ध्यान जाएगा इसके टायर्स की तरफ। टायर्स अपनी तरफ जरूर अट्रैक्ट करते हैं। यहाँ पे आपको स्टील व्हील रिम देखने के लिए मिल जाएंगे, जिसमें आपको व्हील कैप मिल जाता है सिल्वर पैटर्न में। और टायर साइज की अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपको जो टायर साइज मिलता है वो दो सौ पाँच पैंसठ आर सोलह का टायर साइज मिलता है, यानी सोलह इंच का टायर साइज यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। और एम आर एफ के टायर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। फिर ये क्लैडिंग वाला पोर्शन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है, जो इसको एक क्रॉस ओवरलुक यहाँ पे प्रोवाइड करता है। फिर यहाँ पे चलेंगे ओ आर वी एम सेक्शन में, तो यहाँ पे जो आप देखेंगे इंडिकेटर्स आपको ओ आर वी एम में ही मिल जाते हैं। एल ई डी टर्न इंडिकेटर्स यहाँ पे देखने के लिए आपको मिलेंगे। स्मार्ट की एंट्री का कोई ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने के लिए नहीं मिलता है, लेकिन जो फ्रंट के पिलर आते हैं वो ब्लैक फिनिश में आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। बी प्लस भी अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये भी आपको ब्लैक फिनिश में देखने को मिलेंगे। ऊपर आपको रूफ रेल आ जाती है सिल्वर पैटर्न में। फिर अगर रियर पोर्शन में चलते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको डिस्क ब्रेक्स देखने के लिए मिल जाते हैं, यानी आपको इस गाड़ी में चार के चार टायरों में डिस्क ब्रेक्स मिलते हैं, जिससे कि आपकी ब्रेकिंग्स वगैरह काफ़ी अच्छी हो जाती हैं। चलते हैं पीछे की तरफ, तो पीछे की तरफ देख लेते हैं आपको कैसा लुक इस गाड़ी का देखने में मिलता है। तो कुछ इस हिसाब से आपको इसका रियर लुक देखने के लिए मिलेगा। जो टेल लैम्प का पोर्शन है, काफ़ी बड़ा पोर्शन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे आपको लाइट का ऑप्शन आ जाएगा, इंडिकेटर का ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पे आपको बैक लाइट का ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपको carens की बैजिंग देखने के लिए मिलेगी, किया की बैजिंग आपको सेंटर में आ जाती है। उसी से अगर नीचे अगर आप बढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको रिवर्स कैमरा भी देखने के लिए मिलेगा, प्लस यहाँ पे आपको पार्किंग सेंसर्स देखने के लिए मिल जाएंगे चार। पीछे से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे सिल्वर पैटर्न का वर्क भी यहाँ पे दे रखा है, जो गाड़ी के लुक्स को और इन्हेंस करता है। और डुअल पैटर्न यहाँ पे कोई कॉन्ट्रास्ट आपको प्रोवाइड करता है। ये देखिए पीछे से मतलब आपको गाड़ी खाली खाली सी नहीं लगेगी, लगेगी हाँ यार मज़ा आ रहा है देख के, थोड़ा सा कोई प्रीमियम चीज़ आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलती है पीछे से। फिर यहाँ पे आप देखेंगे तो सेंटर का जो पोर्शन है ये आपका रिफ्लेक्टर का वर्क करता है, इसमें आपकी कोई लाइट नहीं जलती है। डिफॉगर आपको इस गाड़ी में देखने के लिए नहीं मिलेंगे। हाई माउंट स्टॉप लाइट यहाँ पे आपको मिल जाती है और शार्क फिन एंटीना आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। गाड़ी का बूट ओपन करते हैं, अगर गाड़ी का बूट ओपन करते हैं तो बूट कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलेगा। इस बूट की कैपेसिटी अगर मैं बताऊं, जो ये ऐसे सीट्स वगैरह ओपन है तो 216 लीटर का बूट स्पेस आपको यहाँ पे गाड़ी में देखने के लिए मिलेगा। इसके नीचे एक एडिशनल स्पेस आ जाता है जिसमें आप कुछ भी चीज़ कैरी कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे टूल किट वगैरह यहाँ पे रखी गई है, ये चीज़ आप देख रहे हैं, फर्स्ट एड किट है यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जा रही है। बाकी आप अपना भी यहाँ पे कुछ सामान यहाँ पे कैरी कर सकते हैं। बाकी ये वाला जो पोर्शन हम देख रहे हैं, ये आपको ये स्पेयर व्हील खोलने के लिए आपको यहाँ पे ये दे रखा है, इसको आप घुमाएंगे तो यहाँ से आपका स्पेयर व्हील खुल जाएगा, वो है यहाँ, जिसकी प्लेसमेंट आपको यहाँ नीचे मिलती है। फिर यहाँ पे आपको एक हैंगिंग का ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। बूट लैम्प भी आपको यहाँ पे गाड़ी में देखने के लिए मिल जाता है। बाकी इसको आप फोल्ड करेंगे तो कुछ इस तरीके से आप इसे पूरा फ्लैट कर सकते हैं, तो जिससे कि आपका बूट स्पेस काफ़ी बड़ा बन जाता है। ये देखिए कितना सारा बूट स्पेस आपको इस गाड़ी में देखने के लिए मिल जाता है।
बूट करते हैं बंद। अगर इस साइड आते हैं तो यहाँ से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको फ्यूल टैंक का लिड मिल जाता है, जिसकी कैपेसिटी 45 लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी आपको यहाँ पे कंपनी प्रोवाइड करती है। ओवरऑल लुक देखिए दोस्तों, कितना प्यारा देखने में लगता है, एक थोड़ा सा प्रीमियमनेस भी आपको प्रोवाइड करता है। मैं अगेन कहूँगा, इस प्राइस रेंज में ना कोई भी गाड़ी फेल है। बाकी अंदर चल के देखते हैं कि क्या चीज़ें इसमें मिल रही हैं आपको, क्या फीचर्स मिल रहे हैं, क्या कंफर्ट मिल रहा है, कितनी सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड करती है। चलिए चलते हैं अंदर की तरफ। दरवाज़ा खोलते हैं तो जो दरवाज़ा आप देखेंगे डुअल टोन में आपको यहाँ पे दरवाज़ा देखने के लिए मिलेगा। आपको व्हाइट और ब्लैक में कॉम्बिनेशन यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। सिल्वर पैटर्न का भी वर्क आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। डोर हैंडल्स भी आपको सिल्वर पैटर्न में देखने के लिए मिलते हैं, जो लुक्स को थोड़ा सा और इन्हेंस करते हैं, थोड़ा सा रिची टोन आपको यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। यहाँ पे आपको कोई सॉफ्ट टच नहीं मिलता, हार्ड प्लास्टिक आपको देखने के लिए मिलेगा। प्लस यहाँ पे आपको एक स्टोरेज मिल जाती है उसी के नीचे कि आप अपना कुछ भी फोन वगैरह यहाँ पे कैरी कर सकते हैं, वॉलेट वगैरह कैरी कर सकते हैं। बाकी चार के चार पावर विंडो आपको देखने के लिए मिलेंगे। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ओआरवीएम देखने के लिए मिल जाता है, फोल्डेबल आपको यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलेगा। प्लस सेंट्रल लॉकिंग आपको इस गाड़ी में आ जाएगी। उसी के नीचे यहाँ पे आप देखेंगे तो बहुत सारा बॉटल होल्डर स्पेस यहाँ पे आपको मिल जाता है। देखिए दोस्तों, आपको वन टू थ्री यानी तीन बॉटल स्पेस आपको मिल जाते हैं, यानी वन लीटर का स्पेस यहाँ पे रख सकते हैं, वन लीटर यहाँ पे रख सकते हैं, यहाँ पे हाफ लीटर का आप कैरी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको अम्ब्रेला पॉकेट आपको देखने के लिए मिल जाएगी। चलते हैं अंदर की साइड, आपको अंदर क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। यहाँ देखेंगे तो यहाँ पे आपको हाइड्रोलिक सीट एडजस्टेबल यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपको से ओपन कर सकते हैं फुल टैंक के लीड को। बूट ओपन करने के लिए आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपको ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। चलिए चलते हैं गाड़ी के अंदर, देखते हैं क्या क्या चीज़ें आपको और मिलती हैं। अब आ चुका हूँ मैं गाड़ी के अंदर दोस्तों। अगर गाड़ी का देखेंगे तो डिजिटल क्लस्टर यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है, जिसको मैं एक बार ऑन करके देखता हूँ। ये देखिए दोस्तों, क्या प्रीमियमनेस आपको प्रोवाइड करता है। थोड़ा थ्री में आपका जाता है, बिल्कुल एकदम लुक थोड़ा सा और अच्छा देखने लगता है कि आप किसी लग्जीरियस गाड़ी के अंदर आप बैठे हैं। ये फील तो आपको जरूर किया कराता है दोस्तों अपनी गाड़ी में। मतलब ये बात तो मैं मानता हूँ, अगर इस गाड़ी के अंदर आप बैठेंगे ना, आपको लग्जरी फील तो बहुत होता है। आपको लगता है कि हाँ, जो अगर मैंने पैसा खर्च करा है तो मुझे वो फीचर्स भी वो गाड़ी दे रही है, प्रोवाइड कर रही है। और इतने सारे फीचर्स अभी तो बात कर रहे हैं, शुरुआत हुई है। तो स्टीयरिंग में कंट्रोल्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, वॉइस कमांड का फंक्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है आपको, ये ट्रिप का मिल जाता है, जिसमें आप देखेंगे यहाँ पे आपको टायर प्रेशर माउंटिंग सिस्टम भी आपको यहाँ पे गाड़ी में मिल टीपीएमएस यहाँ पे मिल जाता है सेकंड बेस वर्जन में दोस्तों। बाकी हाँ, स्टीयरिंग व्हील में आपको कोई आपको लेदर ऐप नहीं मिलेगा, लेकिन सिल्वर का वर्क आपको देखने के लिए मिल जाता है, जो थोड़ा सा और लुक्स को इनहेंस करता है। किया की बैजिंग आपको मिल जाएगी। यहाँ पे भी आप देखेंगे तो सिल्वर का कॉन्ट्रास्ट यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। फिर चलते हैं इसके इस साइड, यहाँ पे आप देखेंगे तो ये एसी वेंट आपको देखने के लिए मिलता है। थोड़ा सा ये छुपा हुआ लगता है, पता नहीं चलेगा कि गोल सा दे रखा है, एक अलग ही शेप का दे रखा है, वैसा आपको स्क्वायर कट दे रखा है। तो यहाँ पर फील ही नहीं होगा कि यहाँ पे एसी वेंट भी है। और उसी के नीचे आप देखेंगे तो सिल्वर पैटर्न का वर्क यहाँ पे आपको पियानो फिनिश में जो आपको डोर से लगते हुए मिलता हुआ है। तो ये थोड़ा सा एक अच्छा प्रीमियम लुक आपको यहाँ पे प्रोवाइड करता है। एक पोर्शन ये भी है, ये इसका की पॉकेट भी आप कह सकते हैं, कॉइन पॉकेट कह सकते हैं, टोल पॉकेट कह सकते हैं। यहाँ पे आप कोई भी चीज़ कैरी कर सकते हैं, ये चीज़ आपको अच्छी मिल जाती है। यहाँ पे आपको ट्विटर की प्लेसिंग मिल जाएगी, स्पीकर की प्लेसिंग आपको यहीं डोर में मिल जाती है। फिर अगर इस साइड चलते हैं तो यहाँ पे आपको टच म्यूजिक सिस्टम देखने के लिए मिलेगा। यानी देखिए डैशबोर्ड में इंटीग्रेटेड है, उतना फील नहीं होता, पता नहीं चलता कि यार इसमें म्यूजिक सिस्टम कहाँ पे है करके। लेकिन आप यहाँ पे देखेंगे याला पोर्शन थोड़ा सा रफ दिखता है और याला पोर्शन आपको पूरा शाइनी में दिखता है। तो आपको इसमें टच म्यूजिक सिस्टम मिल रहा है जिसमें Android Auto, Apple car play भी आपको देखने के लिए मिलते हैं। प्लस यहाँ पे उसी से नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ पे भी आपको एसी वेंट्स आप देखिए कितना स्लीक सा डिजाइन दे रखा है, पूरा यहाँ से कवर करते हुए पूरा वहां तक का आपको मिल रहा है। पता ही नहीं है कि भैया गाड़ी में एसी है भी या नहीं है। तो ये चीज़ सबसे अच्छा देखने में लगा, एक फील लगा कि हाँ यार की चीज़ है कि आप देख रहे हैं, ढूंढ रहे हैं कहाँ है चीज़ें। लेकिन वरना एसी वेंट जो होते हैं टूट जाते हैं, ये ऐसा है कि इसमें आपकी कॉस्टिंग बहुत बच जाएगी। फिर उसी के नीचे चलेंगे तो यहाँ पे आपको एसी के नॉब्स आपको देखने को मिल जाएंगे। हाँ, एसी जो आपको मिलता है ये मैनुअल एसी आपको मिलेगा, ऑटो क्लाइमेटिक कंट्रोल एसी आपको इस वर्जन में देखने के लिए नहीं मिलता है। उसी से नीचे अगर आप यहाँ पे चलेंगे तो ये देखिए यहाँ पे आपको एक फ़ोन स्पेस यानी फ़ोन होल्डर मिल जाता है, या फ़ोन रख लीजिए, वॉलेट रख लीजिए, कुछ भी रख लीजिए। बाकी यहाँ पे एक यूएसबी पोर्ट आपको मिलेगा, ट्वेल्व वोल्ट का अडेप्टर का आपको मिल जाएगा। एक आपको टाइप सी पोर्ट यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है चार्जिंग के लिए, जो आजकल फ़ोनों में चल रहा है। बाकी यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे फ्रंट पार्किंग सेंसर्स भी आपको देखने के लिए मिल जाते हैं इस गाड़ी में। प्लस यहाँ पे हिल डिसेंट कंट्रोल का बटन भी आपको देखने के लिए मिलता है। यानी इतनी सारी चीज़ें आपको एक सेकंड बेस में मिल रही हैं, मेरे ख्याल से कोई कंपनी दे रही होगी। फिर यहाँ पे आप देखेंगे दोस्तों कितना प्यारा वर्क दे रखा है, पियानो फिनिश में दे रखा है, डुअल कॉन्ट्रास्ट में दे रखा है, ब्लैक और सिल्वर पैटर्न में, जो गाड़ी के लुक्स को और इन्हेंस करता है। साइड पोर्शन भी देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको ब्लैक सा नहीं दे रखा है, ये आपको व्हाइट कलर में यहाँ पे प्रोवाइड कर रखा है, जिससे कि थोड़ा सा प्रीमियमनेस आपको फील होती है। बाकी हैंड ब्रेक की तरफ चलेंगे तो यहाँ पे आपको जो इसका पैटर्न है ये आपको सिल्वर पैटर्न में नहीं मिलेगा, यहाँ पे आपको ये ब्लैक पैटर्न में मिल जाता है। आर्म रेस्ट अगर आप देखेंगे तो आपको आर्म रेस्ट मिल जाता है, स्लाइडिंग में आर्म रेस्ट आपको नहीं मिलता। अंदर स्टोरेज एक आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है थोड़ी सी। बाकी इसको आप ऐसे करेंगे तो इस तरीके से आप इसको और कैरी कर सकते हैं, लेकिन इसका आप ऐसे ही रखेंगे ज़्यादा ज़्यादा बेटर है। यहाँ से भी आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। फिर चलेंगे ग्लोब बॉक्स की तरफ। ग्लोब बॉक्स में अगर चलते हैं तो स्पेस अगर देखेंगे, हाँ इतना स्पेस यहाँ पे नहीं मिल रहा है। इस चीज़ को मैं कहूँगा कि ग्लोब बॉक्स में उतना स्पेस नहीं है। हाँ, आप डॉक्यूमेंट होल्डर वगैरह यहाँ पे कैरी कर सकते हैं, थोड़ा सा स्टफ और आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको कप होल्डर, ग्लास होल्डर यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। कुछ भी चीज़ आप यहाँ पे कैरी कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे आईआरवीएम जो हम देखेंगे, मैनुअली एडजस्टेबल आईआरवीएम यहाँ पे मिलेगा। सनग्लास होल्डर यहाँ पे मिल जाता है, रीडिंग लैंप्स भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं गाड़ी में। बाकी टिकट होल्डर यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। इस गाड़ी में जो एयरबैग आते हैं वो सिक्स एयरबैग आते हैं दोस्तों। दो फ्रंट में आते हैं, दो कर्टन एयरबैग्स आते हैं, दो आपको सीट्स में एयरबैग आ जाते हैं, ड्राइवर और को ड्राइवर में। तो ये तो था इसका कुछ फ्रंट। अब चलते हैं इसके रियर पोर्शन में, देख लेते हैं रियर में आपको क्या-क्या चीजें देखने के लिए मिलती हैं। चलिए ओपन करते हैं इसके रियर डोर और देखते हैं रियर डोर में क्या-क्या चीजें देखने के लिए मिलती हैं। ओ हो हो, रियर डोर में भी अगर आप देखेंगे वही डुअल कॉन्ट्रास्ट आपको देखने के लिए मिल जाएगा व्हाइट और ब्लैक में। यहीं पे आपको पावर विंडो का ऑप्शन मिल जाएगा, स्पीकर की प्लेसिंग यहाँ पे मिल जाएगी। रियर में भी आपको टू बॉटल होल्डर स्पेस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा, एक स्पेस आपको यहाँ पे भी मिल जाता है। फिर अगर चलेंगे सीट्स की तरफ तो दोस्तों ये आपकी सेवन सीटर में यहीं पे आपको फ्रंट में टू फ्रंट में आ जाती हैं और तीन बीच में आ जाते हैं और आपके दो पीछे आ जाते हैं, तो यानी टोटल सेवन सीटर हो जाता है आपका। अंदर बैठ के देखते हैं कि कितना स्पेस आपको यहाँ पे मिलता है। अब जैसे मैं पीछे बैठा हूँ तो मुझे काफ़ी अच्छा खासा लेग रूम स्पेस भी मिल रहा है, कंफर्टेबल भी मिल रहा है, क्योंकि जो इसकी सीट है, जो इसकी मिडिल वाली सीट है, या आपकी टिल्ट भी है, आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से कितना कंफर्ट आपको चाहिए गाड़ी में बैठने के लिए। बाकी यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट का पोर्शन भी देखने के लिए मिल जाएगा, टू कप होल्डर्स भी इसमें मिल जाते हैं। प्लस आप इसे एडजस्ट भी कर सकते हैं, अगर आप मान लीजिए तीन बंदे हैं तो आप इसको इस तरीके से एडजस्ट भी कर सकते हैं। इस तरीके से आपका फोल्ड हो जाएगा जिसमें बीच में भी आपका एक बंदा यहाँ पे बैठ सकता है। बाकी अगर यहाँ देखेंगे तो यहाँ पे आपको मैगजीन पॉकेट देखने के लिए मिल जाएगा को ड्राइवर साइड, और ड्राइवर साइड भी आपको मैगजीन पॉकेट एक देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आप देखेंगे तो ये आपको ए सी का नॉब आपको एक मिल जाता है, प्लस उसी के नीचे आप देखेंगे तो यूएसबी पोर्ट मिल जाते हैं टू टाइप सी वाले। यहाँ पे फोन होल्डर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। ये देखिए एसी के वेंट्स जो है आपको डायरेक्ट सर पे दिए गए हैं। ये काफ़ी अच्छा है कि आप इसे अपने तरीके से एडजस्ट कर सकते हो, फेस में हवा ले सकते हो। मोस्टली यहाँ पे अगर एसी वेंट्स रहते हैं तो उससे क्या होता है ना, फेस में हवा नहीं आती है, आपको फेस में फ्लो नहीं पड़ता है। तो ये बहुत अच्छा लगा मुझे यहाँ पे। बाकी रीडिंग लैम्प्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो ये तो था मिडिल रो। अब चलते हैं इसके बैक पोर्शन में, देख लेते हैं पीछे कितना स्पेस आपको देखने के लिए मिलता है। चलिए दरवाजा खोलते हैं। और हाँ, ये जो सीट्स आती हैं ये इलेक्ट्रिक फोल्डेबल सीट्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगी। ये देखिए मैंने बटन दबाया और आपका ऑटोमेटिकली सीट फोल्ड हो गई। प्लस मोस्टली और गाड़ियों में आपने देखा होगा यहाँ पे आपको हाइड्रोलिक वाला फंक्शन होता है जिसको आप पुश करेंगे और तब आपकी वो सीट फोल्ड होती है। यहाँ पे आपको इलेक्ट्रिक टम्बल आपको देखने के लिए मिल जाता है। प्लस इसको आप प्रेस करेंगे थोड़ी देर और फिर इसको आप ऐसे करके भी आप फोल्ड कर सकते हैं, टिल्ट कर सकते हैं जितना आप चाहते हैं अपने हिसाब से अकॉर्डिंग टू। चलिए अब चलते हैं पीछे की तरफ, देखते हैं पीछे कितना स्पेस है। सीट्स यहाँ पे फोल्ड हुई हैं, इनको उठा लेता हूँ मैं।
दोस्तों, अब मैं आ चुका हूँ इसकी थर्ड रो में। थर्ड रो में अगर मैं बैठा हूँ ना तो बहुत अच्छा खासा स्पेस यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इस तरीके से कि कैसा आपको स्पेस मिल रहा है। ये देखिए। जो मैं एक बैठा हूँ ना, जो मेरा सिटिंग पोर्शन है, आप ये देखिए कितना रिलैक्सेबल होकर मैं बैठा हूँ यहाँ पे। बहुत आराम से और कंफर्टेबली मैं यहाँ पे बैठा हूँ कि मुझे आप देखिए कि कितना लदर गया और हेडरूम स्पेस भी मुझे काफी अच्छा खासा मिल रहा है थर्ड रो में। मोस्टली थर्ड रो में ना आपको हेडरूम स्पेस तो मिलता ही नहीं है, लेकिन यहाँ पे आपको हेडरूम स्पेस भी मिल जा रहा है। आप देखेंगे तो लेग रूम स्पेस भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है। ये देखिए लेग रूम स्पेस भी कितना सारा आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। बाकी आप देखिए मेरा पोर्शन देखिए, बाकी ये सीट आपकी ऐसे रहती है, अगर स्ट्रेट बैठेंगे तो आपको कोई कंफर्टेबल फील नहीं होगा, लेकिन अगर आप इसे टिल्ट कर लेंगे पीछे को तो आपको अच्छा खासा स्पेस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। ये देखिए इस तरीके से आप इसे कर लेंगे, अब कितना कंफर्टेबली आप यहाँ पे बैठ सकते हैं। इतना स्पेस तो आपको ना Innova देगी, ना आपको xl6 देगी, ना स्कॉर्पियो देगी, ना आपको X U V seven double O देगी। मतलब बहुत सी सेवन सीटर गाड़ियां मैंने देखी हैं, लेकिन थर्ड रो में ना इतना कंफर्टेबली मैं बैठा हूँ वो मुझे आज तक किसी गाड़ी में फील ही नहीं हुआ। मतलब अगर सेवन सीटर अगर आप प्लान कर रहे हैं, और प्राइस रेंज भी देखिए कितनी सही है ये आपको मिल रही है। Twelve eighty nine nine hundred का एक्स शोरूम आपको मिल जा रहा है। और दोस्तों गाड़ी ऑन रोड आते आते समथिंग अराउंड आपको मेरे ख्याल से सवा पंद्रह के आसपास आपको ऑन रोड पड़ जाएगी। आप सोचिए सवा पंद्रह में इतना सारा स्पेस, इतने सारे फीचर्स आपको कौन सी गाड़ी दे रही है? कोई गाड़ी आपको मार्केट में नहीं होगी जो इतने सेफ्टी फीचर्स भी आपको प्रोवाइड कर रही है इस प्राइस रेंज में सेवन सीटर वर्जन में दोस्तों। तो चलिए अब चलते हैं फ्रंट की तरफ, इंजन में मैं जान लेते हैं इंजन में क्या क्या फीचर्स आपको मिलते हैं, क्या सेफ्टी आपको मिलती है, क्या पावर परफॉर्मेंस आपको मिल रही है। तो चलिए चलते हैं फ्रंट की तरफ। तो अब मैं आ चुका हूँ इसके इंजन सेक्शन में। अगर इंजन की मैं बात करूँ तो यहाँ पे डीजल इंजन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। 1500 सीसी में इंजन मिलता है, जिसकी पावर की अगर मैं बात करूँ तो आपको 113 बीएचपी की पावर ये निकाल के देता है और 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क आपको ये प्रोवाइड करता है। अगर वारंटी वगैरह की भी मैं बात करूँ तो इस गाड़ी की जो आपको वारंटी मिलती है वो तीन साल अनलिमिटेड किलोमीटर की वारंटी आपको मिलेगी। ये इंजन की अगर माइलेज की भी बात करूँ तो twenty one point four five K M P L का माइलेज ये आपको निकाल के देती है एक लीटर में, तो काफ़ी अच्छा खासा माइलेज निकाल के देती है। दूसरी चीज़ अगर मैं बात सेफ्टी में ना बहुत काम कर रखा है यार किया ना, मतलब मैं अगर मैं कहूँ ब्रेकिंग से रिलेटेड मैं कहूँ आपको A B S, E B D, brake assist, E S P आपको मिल जा रहा है, इलेक्ट्रॉनिकली स्टेबिलिटी प्रोग्राम जिसे कहते हैं वो भी आपको इसमें गा-, गाड़ी में देखने के लिए मिल रहा है। हिल होल्ड कंट्रोल है, हिल डिसेंट कंट्रोल है, इतने सारे फीचर्स आपको only twelve ninety eight nine hundred में आपको गाड़ी दे रही है। तो इससे ज़्यादा और क्या चाहते हैं कि ऐसे क्यों कि ऐसे इतनी शिकायत करते हैं आप लोग, मुझे ये समझ में नहीं आती। मेरे हिसाब से तो इस गाड़ी में मतलब ना पैकेज फुल टू पैकेज है, इस प्राइस रेंज में आपको इतने सारे फीचर्स कोई कंपनी आपको प्रोवाइड नहीं कर रही होगी। तो चलिए एक बार कर लेते हैं फाइनल वॉक अराउंड दोस्तों। दोस्तों हमने बात करी इस गाड़ी के बारे में, किया की carens है, प्रेस्टीज मॉडल है ये आपका, सेवन सीटर में ये आता है, जिसकी हमने विड्थ भी जानी, हाइट भी जानी, लेंथ भी जानी, व्हील बेस भी जाना, टायर जाने, क्या फीचर्स आपको मिल रहे हैं, सारी चीज़ें जानी। इसका निष्कर्ष यही निकला कि ये गाड़ी अपने प्राइस वैल्यू में बहुत बढ़िया गाड़ी है। मतलब इस प्राइस रेंज में आपको कोई और कंपनी ये सारे फीचर्स, ये सारे स्पेक्स आपको कोई नहीं दे रही है। लुक्स भी आपको अच्छा खासा मिल जाता है। एक थोड़ा सा देखिए ना अर्बन लुक्स आपको यहाँ पे मिलता है। फ्रंट से अगर देखेंगे तो इस टाइप का लुक कोई भी इंडिया में है ही नहीं। ऐसे लुक्स हमेशा फॉरेन में देखने के लिए मिलते थे। ये लुक्स किया ने जो है इंडिया में लॉन्च किया है। देखिए कितना प्यारा लुक आपको यहाँ पे मिल जाता है।
तो आपको कैसी लगी है गाड़ी प्लीज़ मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कमेंट और शेयर जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। और जाने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको मेरे न्यूली न्यूली अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए चलते हैं, फिर मिलते हैं आपसे कोई नई वीडियो में।